दोस्तों ये है 125 सीसी की best bike and popular bike Honda की Honda Shine 125 BS6 disc वाला वेरिएंट, जिसका आज मैं एक Detail Review करने वाला हूं, क्योंकि अब आप लोगों को 2022 में एक न्यू फीचर्स और न्यू प्राइस और न्यू माइलेज के साथ देखने को मिल जाती है। तो व्लॉग को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए, और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आप लोगों को इस चैनल पर bike and scooter related new content आगे मिलते रहेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए बाइक के Detail Review को शुरू करते हैं। तो दोस्तों बात कर ले बाइक के front look, colour and graphics के बारे में। तो इस बाइक का जो कलर है वो है ब्लू मेटेलिक विथ ग्राफिक्स के साथ में। फ्रंट में आपको एक ब्लैक वाइजर देखने को मिलता है जिसके ऊपर होंडा की बैजिंग है और थोड़ा बहुत क्रोम एलिमेंट्स को यूज़ किया गया फ्रंट में ही। वाइजर्स के साइड में आपको न्यू ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं ब्लू एंड वाइट में, जो कि बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। और फ्रंट में जो आपको हेडलाइट देखने को मिलती है वो DC halogen bulb वाली देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही ब्राइट एंड शार्प है। और जो इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं वो नॉन फ्लेक्सिबल क्लियर लेंस वाले देखने को मिलते हैं। और हेडलाइट के नीचे नंबर प्लेट का स्पेस है। और फ्रंट का जो मेड गार्ड है वो आपको सिंगल टोन फिनिशिंग में देखने को मिलता है, जो कि ब्लू शाइनिंग वाला है। बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में और लुक भी बहुत ही अच्छा आता है फ्रंट से देखने पर इस बाइक का। अब मैं साइड प्रोफाइल दिखा दूँ इस बाइक की। तो साइड से देखने पर आपको होंडा की बैजिंग देखने को मिल जाती है क्रोम फिनिशिंग में और न्यू ग्राफिक्स हैं, थोड़ा बहुत क्रोम को यूज़ किया गया है वो देखने को मिलता है। 125 की बैजिंग है और बैक में शाइन की बैजिंग देखने को मिलती है। और रियर की जो टेल लाइट है वो आपको नॉर्मल देखने को मिलती है, डीसी बल्ब वाली, नॉन फ्लेक्सिबल क्लियर लेंस वाले इंडिकेटर्स देखने को मिल जाते हैं। और सेकंड प्रोफाइल भी आपको सेम देखने को मिलती है, शाइन की बैजिंग, 125 की बैजिंग और क्रोम एलिमेंट्स को जो यूज़ किया गया है और ग्राफिक्स और सेम होंडा की बैजिंग क्रोम फिनिशिंग वाली, जिससे इस बाइक का लुक और भी अच्छा आ रहा है। अब बात करें इस बाइक के मीटर कंसोल के बारे में, तो इसमें आपको पुराना मीटर कंसोल देखने को मिलता है, जो कि है एनालॉग मीटर कंसोल वाला। इस बाइक में बैटरी इंस्टॉल नहीं है, जिसकी वजह से मैं ऑन करके आपको नहीं दिखा पाता हूँ, उसके लिए सॉरी। दोनों ही साइड आपको एनालॉग देखने को मिलता है। राइट साइड में फ्यूल इग्निशन देखने को मिल जाता है और लेफ्ट साइड में स्पीडोमीटर, किलोमीटर देखने को मिल जाता है। और बीच में आपको इंडिकेटर, पासिंग के इग्निशन देखने को मिलते हैं और फ्यूल इग्निशन में ही आपको न्यूट्रल का भी इग्निशन देखने को मिलता है। की का ऑप्शन है, होंडा की बैजिंग है, क्रोम फिनिशिंग में हैंडल बार देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही स्टाइलिश है। राइट साइड में engine kill switch with self switch देखने को मिल जाता है। लेफ्ट साइड में इंडिकेटर, हॉर्न, ऊपर साइड पासिंग के स्विच, दो वाइल्ड मिरर की भी ऑप्शन है, जो कि बहुत ही स्टाइलिश लग रहे हैं देखने में। और इस बाइक का जो फ्यूल टैंक है वो आपको 11.5 लीटर का देखने को मिल जाता है, जो कि पूरा शाइनी ब्लू कलर का है। सिंगल सीट देखने को मिलती है, सॉफ्ट एंड कंफर्टेबल। और जो ग्रैब रील है वो भी आपको ब्लू फिनिशिंग में देखने को मिलती है, जो कि बहुत ही स्टाइलिश लग रही है और लुक भी बहुत ही अच्छा आ रहा है। 123.9 सीसी का 4 stroke air cooled SI BS6 FI engine देखने को मिल जाता है, जो कि ब्लैक फिनिशिंग में आता है और जिसके ऊपर आपको एक कवर भी देखने को मिल जाता है। मैक्स पावर की बात करें तो 10.5 bhp at the rate 7500 RPM और जो मैक्स टॉर्क है वो है 11 newton metre at the rate 6000 RPM। और 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है, जो कि गियर शिफ्टिंग के टाइम पर बहुत ही स्मूथली वर्क करता है और कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होती है। अब मैं सेकंड साइड से भी इंजन की प्रोफाइल दिखा दूँ, जिस पे आपको होंडा की बैजिंग देखने को मिल जाती है। सेल्फ एंड किक दोनों ही का ऑप्शन है इस बाइक में।
और नीचे आपको ब्रेक लीवर देखने को मिल जाता है। और फ्रंट के लेफ्ट साइड में आपको सिंगल हॉर्न देखने को मिल जाता है। ये एग्जॉस्ट कैटेलेटर है जिसके ऊपर कोई भी काउल नहीं लगा हुआ है। सिंगल एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है जिसके ऊपर क्रोम फिनिशिंग का एक काउल लगा हुआ है जो कि बहुत ही स्पोर्टी लुक के साथ में है और लुक भी बहुत ही अच्छा आ रहा है। और साथ ही साथ आपको फ्रंट में जो ब्रेकिंग पावर देखने को मिल जाती है वो है 240 mm की डिस्क प्लेट, जिसमें आपको कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है जो कि बहुत ही अच्छी ब्रेकिंग पावर है। और फ्रंट में ही आपको जो सस्पेंशन देखने को मिलते हैं वो है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, पूरे ब्लैक फिनिशिंग में, जिसके ऊपर दोनों ही साइड आपको रिफ्लेक्टर भी देखने को मिल जाते हैं। सॉफ्ट एंड कंफर्टेबल सस्पेंशन है, राइडिंग के टाइम पर कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होती है। अब मैं रियर साइड का भी सस्पेंशन दिखा दूँ जो कि हाइड्रोलिक टाइप का सस्पेंशन ब्लैक स्प्रिंग लोडेड के साथ में आता है, जो इस बाइक के कलर के साथ अच्छे से मैच कर रहा है। सॉफ्ट एंड कंफर्टेबल सस्पेंशन है। और रियर में 130 mm की ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाती है विद कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम के साथ में, अच्छे से वर्क करती है ब्रेकिंग को लेकर। और फ्रंट में ही आपको MRF का ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है जिसका साइज़ है 80 बाई 100 18 इंचेस के व्हील्स के साथ में। और जो व्हील्स है वो आपको पूरा मैट ब्लैक फिनिशिंग में देखने को मिलता है, एक न्यू लुक के साथ में, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और रियर साइड का भी मैं अब आपको दिखा दूं जिसका सेम ही साइज़ है 80 बाई 100 18 इंचेस के व्हील्स के साथ में। ये भी MRF का ट्यूबलेस टायर है, बहुत ही अच्छी ग्रिपिंग रहने वाली है राइडिंग के टाइम पर इस टायर की। और जो व्हील्स है वो भी बहुत ही अच्छे हैं। सेकंड साइड से भी मैं अब आपको दिखा दूं इस बाइक की चैन को, जो कि पूरी कवर्ड है कार्बन फाइबर कवर के साथ में, बहुत ही सॉलिड कवर है और अच्छा कवर है। और ये साड़ी गार्ड है जो कि न्यू लुक के साथ में होंडा अब दे रहा है अपने सभी बाइक्स में, जिसमें फुटरेस्ट भी अटैच्ड है। और ये सिंगल फुटरेस्ट है जो कि अच्छी क्वालिटी का है। इस बाइक में अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स को यूज़ किया गया है जिससे बाइक का लुक और परफॉर्मेंस दोनों ही अच्छा आता है। तो दोस्तों अब बात कर ले इस बाइक के न्यू प्राइस जो कि है 2022 का एक्स शोरूम प्राइस है 78,371 रुपये के अप्रॉक्स में। और जो ऑन रोड प्राइस है वो है 92,165 रुपये के अप्रॉक्स में। और जो इस बाइक का माइलेज निकल के आता है वो आपको 60 प्लस का आता है। ओवरऑल बाइक बहुत ही अच्छी है, होंडा की बाइक है, मोस्ट सेलिंग बाइक है जिसके बारे में सभी लोग जानते हैं। अगर आप लोग परचेस करना चाहते हो तो एक बार शोरूम में विजिट जरूर करिएगा। I hope आप लोगों को आज की व्लॉग अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए take care and bye bye.